Hello students, this is Komal, your SST educator. Welcome back to your favorite channel Magnet Brains. Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है हाई क्वालिटी एजुकेशन, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। किंडरगार्टन से लेके क्लास ट्वेल्थ तक की CBSE बोर्ड के कोर्सेज तो आपको पता है अवेलेबल हैं ही, बट साथ में अदर स्टेट बोर्ड के कोर्सेज इन हिंदी मीडियम जैसे कि UP board, Bihar board, Delhi board आपको अवेलेबल हैं ये कोर्सेज प्रॉपर सिस्टमेटिक वे में। तो भाई कोई कंफ्यूजन, दिक्कत, परेशानी होने ही नहीं वाली है। भाई जो है आपको डेली प्रैक्टिस सेट्स के क्वेश्चंस भी मिलेंगे, तो प्रैक्टिस भी करते रहिएगा, करना बहुत जरूरी है प्रैक्टिस। ई बुक्स और E-Notes के लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, तो भाई भटकने की बात नहीं बनती है। हमने क्या किया था लास्ट क्लास में, भाई कमेंट करके जल्दी से बताओ लास्ट क्लास में क्या किया था। हमने लास्ट क्लास में किए थे भाई सबसे इंपॉर्टेंट ncert सॉल्यूशंस, जिनको मैंने बहुत ही अच्छे से आपको एक्सप्लेन किया था कि क्वेश्चन को भूलने की गुंजाइश ही ना बचे। ठीक है, आज हम करेंगे multiple choice questions. भाई ये क्यों ज़रूरी होते हैं? ये इसलिए ज़रूरी होते हैं कि कोई डेट, परसेंटेज, कोई नाम, कोई प्लेस, कुछ पर्टिकुलर बीमारी या कुछ भी टर्म को हम भूल जाते हैं, ऐसे हमें थ्योरेटिकली नहीं एकदम से याद होता। Multiple choice questions इतनी अच्छी हेल्प करते हैं ना कि एक बार मैं सॉल्व करा, क्वेश्चन पढ़ा, वन वर्ड में से ढूंढा, चार ऑप्शन से एक वर्ड आपको क्या है ऐसे में याद होता जाता है। तो इसीलिए हम लाते हैं multiple choice questions, जो कि आपको जल्दी रिकॉल और लर्न करने में हेल्प करते हैं शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम में। तो चलिए चलते हैं, देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। What does RMP mean? हो सकता है भूल गए हो आप, कोई बात नहीं, ट्राई करिए। कमेंट करके मुझे बिल्कुल सबके कमेंट चाहिए, जो जो देखेंगे कमेंट जरूर करेंगे कि कौन सा आंसर है। भाई मुझे पता तो चलना चाहिए, मैंने इतने प्यार से, इतने अच्छे से, बिल्कुल पूरी लगन से आपको पढ़ाया है, तो आपके कमेंट्स भी मुझे मिलने चाहिए, आपके लाइक्स भी मुझे मिलने चाहिए भाई। ठीक है, तो what does RMP means? RMP भाई क्या हो सकता है? ऑल ऑफ दीज तो हो ही नहीं सकता है, आपको पता है, तो इसको भाई कट कर दो ऑल ऑफ दीज को। रिकॉग्नाइज्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर्स, हाँ हो सकता है भाई। रिटायर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर्स, भाई जो रिटायर हो चुके हैं उनकी हम बात ही क्यों करेंगे, हम तो उनकी बात करेंगे ना जो अभी चल रहे हैं भाई, उन्हीं के बारे में करंट जो हमारे पास डॉक्टर्स अवेलेबल हैं हम उनकी बात करेंगे, हम रिटायर्ड लोगों की क्यों बात करेंगे। रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर्स, क्या लगता है अब याद आ गया होगा। रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर्स मतलब वही जो जिन्हें हम डॉक्टर्स कहते हैं, जिन्हें प्रॉपर नॉलेज होता है अपने जो सब्जेक्ट का, जो जिस चीज में, जैसे कोई हड्डियों का डॉक्टर हो गया, कोई दांतों का डॉक्टर हो गया, जो प्रॉपर जो रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर्स हैं, है ना, डॉक्टर, तो क्या है वो आरएमपी, मतलब ये, ठीक है, आंसर है आपका first A, registered medical practitioners RMP. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। कमेंट चाहिए मुझे। The healthiest country in the American continent is, शायद नाम देख के वैसे याद आ जाए, भले ही वैसे याद नहीं आ रहा हो कि क्या पढ़ाया था, हो सकता है भूल गए हो, बट नाम देख के याद आ जाएगा, फटाक से क्लिक हो जाएगा, है ना, कि भाई ऐसी कौन सी हेल्दीएस्ट कंट्री थी अमेरिका की। ठीक है, कौन सी हेल्दीएस्ट कंट्री है अमेरिका की? ब्राजील है, कनाडा है, कोस्टा रिका या all of these? All of these तो हो ही नहीं सकती भाई, ठीक है। तो क्या है? कोस्टा रिका। हमने पढ़ा था ना कोस्टा रिका गवर्नमेंट के बारे में कि भाई आर्मी में उन्होंने ना इन्वेस्ट करके हेल्थ पर ध्यान दिया, हेल्थ पर ज्यादा फोकस किया। उनका मोटो था भाई हेल्थ अच्छी होगी तो सब कुछ बढ़िया होगा, देश क्या है विकास करेगा। याद आया? याद आ गया तो भाई जल्दी जल्दी कमेंट करिए और लाइक करिए और शेयर करते चलिए, ठीक है। चलिए green signal. Tax money is used to fund which of the activities? भाई जो टैक्स मनी हमने पढ़ा था ना, गवर्नमेंट को हम, सरकार है जो हमारी, उनको हम भाई पैसे क्यों दे रहे हैं, टैक्स क्यों पे करते हैं? प्रॉपर्टी टैक्स हो गया, वाटर टैक्स हो गया, आपने सुने होंगे, इनकम, इनकम टैक्स हो गया, ठीक है, आपने घर में सुना ही होगा। तो हम क्यों पे करते हैं? एजुकेशन मतलब हमें फिर गवर्नमेंट क्या प्रोवाइड करती है भाई? एजुकेशन, डिफेंस प्रोवाइड करती है, डिफेंस की फैसिलिटीज हो गई, या पुलिस की फैसिलिटी हो गई, या ऑल ऑफ दीज। याद आ रहा है भाई जो गवर्नमेंट है, जो सरकार है, जिनको हम टैक्स पे करते तो उन्हीं पैसों का, उन्हीं फंड का, मनी का वो यूज करके हमें ये सारी सुविधाएं प्रोवाइड करती है। भाई एजुकेशन हो गई है ना, डिफेंस हो गया, पुलिस हो गया। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा सब कुछ, ऑल ऑफ दीज, ठीक है। चलिए ग्रीन सिग्नल, नेक्स्ट में चलते हैं। How much percentage of all communicable diseases are waterborne? जो कम्युनिकेबल डिजीजेस है वाटरबॉर्न कितनी परसेंट पड़ी थी, याद आ रहा है कुछ? हमने जो नेगेटिव एंड पॉजिटिव एस्पेक्ट्स पढ़े थे उसमें परसेंटेज था कि भाई इतनी जो है वाटरबॉर्न डिजीजेस होती हैं, कितनी थी भाई? मेरे हिसाब से फिफ्टी परसेंट थी, मुझे तो यही याद आ रहा है। कमेंट करके जल्दी जल्दी फटाफट बताओ, कमेंट करो, मैं वेट कर रही हूँ भाई कितने परसेंट थी, याद है किसी को? वो थी ट्वेंटी वन परसेंट। कितनी थी? इक्कीस प्रतिशत, twenty one percent waterborne disease, ठीक है। चलिए नेक्स्ट में चलते हैं। By whom are the public health services run? भाई जो पब्लिक हेल्थ सर्विसेज है, नाम से ही अब अब तो बहुत अच्छे से, अब तो कोई गुंजाइश ही नहीं बचती है। कोमल मैम ने इतने बार रिपीट किया था, पब्लिक भाई गवर्नमेंट, पब्लिक, ऑल सिटीजन सब एक हैं, ना रिच ना पुअर, सब एक हैं, ठीक है। तो भाई पब्लिक हेल्थ जो है सर्विसेज कौन रन करेगा, क्या लगता है? वही रन करेंगे ना जिनके लिए सब बराबर है, जो सारे सिटीजन पे ध्यान देते हैं, ना रिच ना पुअर ना औरत ना आदमी, वो ये नहीं देखते, कास्ट क्रीड कुछ भी नहीं देखते, उनके लिए सब एक बराबर हैं। तो भाई पब्लिक हेल्थ सर्विसेज कौन रन करेगा? आई थिंक प्राइवेट डॉक्टर्स करेंगे, जो सिर्फ मतलब जिनका मेन मोटो भाई ठीक है इलाज का तो होता ही है वो, क्योंकि इनके स्पेशलिस्ट होते हैं, बट अर्निंग भी होती है, तो वो क्या और महंगा भी होता है प्राइवेट के बारे में हमने पढ़ा था। तो क्या लगता है आपको ये जो है रन करेंगे, जो सबका सोचेंगे, सबका सोचेंगे तो भाई उनकी जो कह सकते हैं कॉस्ट है, जो फी है वो भी कम रखेंगे। या प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन, भाई नहीं, प्राइवेट की तो कोई बात ही नहीं बनती, जहाँ प्राइवेट की चीज़ें आ जाती हैं और नन ऑफ दीज नहीं, आंसर तो एक चाहिए और इसमें एक आंसर हिडन आंसर है, हिडन नहीं है मतलब सामने ही है, और आप, आप समझ ही गए होंगे कि गवर्नमेंट भाई जो सरकार होती है, सरकार ही सबको एक समान मानती है, वो पब्लिक हेल्थ सर्विसेज चलाती है, ठीक है। चलिए भाई बढ़िया सा ग्रीन सिग्नल भी मिल रहा है तो खुशी खुशी अब आगे बढ़ते हैं।
If a hospital cannot provide timely medical treatment to a person, it means that which right is violated? भाई अगर जो क्या है टाइमली कोई भी हॉस्पिटल, ठीक है, कोई भी हॉस्पिटल, हम ये नहीं कहेंगे कि गवर्नमेंट है या प्राइवेट, कोई भी हॉस्पिटल क्या करेगा अगर जो टाइम से जो है मेडिकल ट्रीटमेंट प्रोवाइड नहीं करवा पाएगा किसी भी इंसान को, ठीक है, it means that which right is violated, मतलब इसका मतलब है कौन सा जो राइट है, कौन सा जो हमारा अधिकार है वॉयलेट होता है, जो मतलब जिसका खनन होता है कह सक-, कह सकते हैं, जो जिसमें मतलब आप उसके अग-, मतलब उसके लिए वो राइट खनन हो रहा है, उसके अगेंस्ट है, उसको वो राइट जो अधिकार उसका होना चाहिए वो उसे नहीं मिल रहा है, है ना। तो क्या हो सकता है आपको, मतलब कोई भी ऐसा hospital, public private doesn't matter, but अगर वो आपको टाइमली ट्रीटमेंट नहीं दे पा रहा है, किसी पेशेंट को टाइमली ट्रीटमेंट नहीं दे पा रहा है, तो इनमें से कौन सा ऐसा राइट है जो उसका वॉयलेट हो रहा है? राइट टू मेडिकल ट्रीटमेंट हो रहा है क्या, या राइट टू इन्फॉर्मेशन हो रहा है? इन्फॉर्मेशन ले रहा है वो, इन्फॉर्मेशन तो नहीं चाहिए उसको, उसको तो इलाज चाहिए। राइट टू हेल्थ हो रहा है आई गेस, है ना, इलाज की बात हो रही है, हम हेल्थ का चैप्टर पढ़ ही रहे हैं तो हेल्थ होगा। जी नहीं, आंसर होगा जो आपका आंसर होगा वो आपका आंसर होगा राइट टू लाइफ। हेल्थ का चैप्टर पढ़ रहे हैं इसका मतलब ये नहीं हेल्थ होगा, लाइफ जिंदगी की बात हो रही, तो आपका राइट टू लाइफ का जो एक्ट है वो वॉयलेट होगा। भाई ध्यान रखिएगा, अगर आपको टाइम से ट्रीटमेंट नहीं मिल रहा है, कोई मतलब नहीं है हॉस्पिटल प्राइवेट है या गवर्नमेंट, अगर आपको टाइम से ट्रीटमेंट नहीं मिल रहा है, आपकी जो हालत बद से बदतर हो गई है या इवन कोई मर भी जाता है, तो उसके कौन सा जो राइट है, उसका अधिकार, उसका खनन होता है, मतलब उसको कह सकते हैं वॉयलेट किया जाता है, वो है राइट टू लाइफ, जीने का अधिकार। याद रखिएगा, जीने का अधिकार है, ठीक है। चलिए कमेंट भी करते रहिए साथ में, मुझे पता चलना चाहिए। PHC stands for, PHC है जो देख रहे हैं ना बेटा, ये किसको स्टैंड फॉर, मतलब किसको स्टैंड फॉर, मतलब किस, क्या है ये, प्राइमरी हॉस्पिटल सेंटर्स को कहते हैं या प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स को कहते हैं, पब्लिक हेल्थ सेंटर्स को कहते हैं या प्राइम ह्यूमन सेंटर्स को कहते हैं। ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, मैं थोड़ा सा वेट करती हूँ, देखती हूँ कमेंट्स में क्या क्या आता है आंसर्स, थोड़ा सा मैं वेट करूंगी, मैं तो बताऊंगी बट I am waiting कि भाई देखें क्या आपके आंसर्स आ रहे हैं। चलिए 1 2 3 4 5, 5 की काउंट हो गई है, तो चलिए अब मेरा, मेरी बारी आंसर बताने की, बाकी आई होप आपने कमेंट्स कर दिए होंगे जितनों को आंसर्स पता होगा, ठीक है। तो जो इसका आंसर है वो है प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स, ठीक है, क्या है, प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स, ठीक है। चलिए नेक्स्ट में चलते हैं, और भाई अच्छी बात है जिनका आंसर सही होगा मैं चेक करूंगी। It is the primary duty of the government to ensure the welfare of the, भाई जो सरकार की प्राइमरी ड्यूटी, एक प्रथम जो है ड्यूटी है, जो एक कह सकते हैं जिम्मेदारी है, किनकी किनकी बात हो रही है भाई? सरकार की बात हो रही है। किसकी बात कर रहे हैं हम? सरकार की बात कर रहे हैं। उनकी पहली जिम्मेदारी क्या है, एक प्राइमरी ड्यूटी क्या है, क्या वेलफेयर देखना, क्या इंश्योर करना, किस बात का ध्यान रखना कि किन की जो है हेल्थ वगैरह है जो भी है सही हो। सिर्फ वीआईपीज पे ध्यान देना जो भाई वेरी इंपॉर्टेंट पर्सन्स हैं, मिनिस्टर्स हो गए, पॉलिटिकल पार्टी के मिनिस्टर्स हो गए, या आप कह सकते हैं कोई भी अच्छे हायर रैंकिंग ऑफिसर हो गए, क्या सिर्फ उन्हीं का या रिच ऑफिशियल्स या रिच पर्सन्स का या सिर्फ पुअर पर्सन का? आई थिंक सिर्फ पुअर पर्सन का ध्यान देना चाहिए ना गवर्नमेंट को, कि बेचारे उनको नीड है, बाकी तो गवर्नमेंट को तो कोई मतलब नहीं है जो है ना। हमने तो पढ़ा था इक्वालिटी की हम बात करते हैं तो भाई ये तो बात हो ही नहीं सकती है ना। तो आपको अब आंसर समझ में आ गया होगा कि भाई इसका आंसर है ऑल इट्स सिटीजन। भाई सरकार के लिए सब, सरकार जहां आ गई, जहां गवर्नमेंट आ गई मतलब वहां public, caste, creed, religion, birth of origin, economical background, educational background नहीं देखा जाएगा, गवर्नमेंट के लिए सब एक बराबर हैं। ये मैं इतनी बार इसलिए रिपीट करती हूँ कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाए, आपके दिमाग में प्रिंट हो जाए कि जहां सरकार की बात आ जाती है कि उसकी पहली ड्यूटी क्या है, तो ये नहीं देखिएगा वीआईपी रिच पर्सन्स तो आई होप, मतलब मुझे इतना उम्मीद है कि नहीं लगाएगा कोई, बट क्या है पुअर पर्सन्स का देख के लोग जल्दी गलत टिक कर लेते हैं, कभी कभी जल्दी गलत समझ लेते हैं कि सरकार भाई जो गरीबों पर ध्यान दे रही है तो गरीबों को ज़रूरत है तो सरकार गरीबों पर ध्यान देगी। अच्छी बात है, गरीबों गरीबों के लिए थोड़ी एक्स्ट्रा चीज़ें होती हैं जो नीडफुल जो सेक्शंस होते हैं उनके लिए ज़रूरी होता है, बट सरकार के सब एक बराबर है तो सरकार सबके वेलफेयर, सबकी हेल्थ को इंश्योर करते हुए चलेगी, इसलिए ऑल इट्स सिटीजन। ठीक है, चलिए नेक्स्ट में चलते हैं। According to one study, how much percent of the people who are admitted to a hospital have to borrow and sell their possession to pay expenses? भाई हमने पढ़ा था ना, मैंने अभी समझाया भी था आपको जब हम ncert सॉल्यूशंस कर रहे थे, मैंने आपको बताया था ना कि ऐसी प्रॉब्लम्स होती है अगर प्राइवेट हॉस्पिटल्स की बात की जाए, भाई सुविधा एक नंबर होती, बहुत बढ़िया होती, बट क्या होता है इतने प्रतिशत लोग तो ऐसे होते हैं जिन्हें दूसरों से मनी क्या है बोरो करना पड़ता है, अपनों के लिए या अपने लिए, खुद के लिए। भाई वो बहुत ज़रूरी भी है, हम ऐसा तो नहीं ना कि हम ये सोच के हॉस्पिटल जाएंगे कि यार अब तो पैसे नहीं तो मर जाते हैं, ऐसा नहीं हो सकता। हर कोई जीना चाहता है, अगर कोई उनका अपना बीमार है तो उसके लिए कुछ भी करके वो कुछ भी कर गुजर जाएगा, भाई ओवर टाइम करे या कहीं से पैसे बोरो करे, ठीक है, सब कुछ करेंगे। तो भाई कितने परसेंटेज जो या तो बोरो करते हैं या तो भाई अपनी प्रॉपर्टी बेच देते हैं, जो भी उनके पास ऐसी पोजीशन की चीज़ें होती हैं, नॉट ओनली प्रॉपर्टी, कुछ भी हो सकता है, ज्वेलरीज हो गई, आपने देखा होगा कार बेच दिया, कुछ भी जो उनकी पोजीशन की चीज़ें जो उनके अंदर आती, जो उनकी है वो बेच देते हैं या दूसरों से मांग लेते हैं। तो कितने परसेंटेज है, कितने परसेंटेज है? सब में से ज़्यादा हाईएस्ट, ना ट्वेंटी ना थर्टी ना टेन, फोर्टी परसेंटेज। देखो कितनी मतलब दुख की बात है कि फोर्टी परसेंटेज लोग भाई इस प्रॉब्लम में फंसते हैं कि या तो उन्हें दूसरों से उधार लेना पड़ता है या खुद की प्रॉपर्टी या पोजीशन की चीज़ें बेचनी पड़ती है इलाज कराने के लिए। सोचिए अपने आप को जिंदा रखने के लिए, अपने आप को हेल्दी रखने के लिए, अपने अपने स्वास्थ्य को सुधारने के लिए भाई ऐसे मतलब इतने लोग हैं जो बेचारे इन कंडीशन से गुजरते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। फोर्टी परसेंट, ठीक है।
India is the dash largest producer of medicine in the world भाई, और साथ में लार्ज एक्सपोर्टर ऑफ मेडिसिन। भाई क्या है, इंडिया किस नंबर पे आती है, जो पूछा है आपसे क्वेश्चन मार्क है, क्वेश्चन मार्क है कि भाई किस नंबर पे, क्वेश्चन मार्क भी ऐसे सैड सा बना है, अच्छे से बनाते हैं ना, अच्छा वाला क्वेश्चन मार्क बनाते हैं। भाई जो क्वेश्चन मार्क है कि इंडिया किस नंबर पे आती है कि भाई वो लार्जेस्ट जो है प्रोड्यूसर है किसकी, मेडिसिन की, ठीक है, बहुत ज़्यादा जो है मेडिसिन प्रोड्यूस करती है इंडिया, बहुत अच्छी बात है। साथ में जो है मेडिसिन को एक्सपोर्ट भी करती है, प्रोड्यूस तो कर ही रही है और एक्सपोर्टर भी है। तो कितने परसेंट पड़ा था, मतलब कौन से नंबर पे आती है, थर्ड नंबर पे आती है, सिक्स नंबर पे आती है, फोर्थ पे आती है, फिफ्थ पे आती है। याद आ रहा है हमने पॉजिटिव और नेगेटिव एस्पेक्ट्स में पढ़े थे ये, इसीलिए ये क्वेश्चंस लाई हूं मैं कि क्या है उतने बड़े जो एस्पेक्ट्स पढ़े थे, हो सकता है अब तक आप थोड़ा हो जाता है भूल गए होंगे, बट अभी रिकॉल हो रहा है तो याद हो जाएगा, भूलने की कोई गुंजाइश नहीं बचेगी। तो आंसर है थर्ड नंबर पे। किस नंबर पे आती है इंडिया, तीसरे नंबर पे आती है भाई, कि मेडिकल तीसरे नंबर पे इंडिया लार्जेस्ट मेडिकल को प्रोड्यूस करने वाली कंट्री है दुनिया की, साथ में एक्सपोर्ट भी करती है, थर्ड नंबर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट में चलते हैं। ओपीडी स्टैंड्स फॉर, ओपीडी हमने पढ़ा था रंजन और अमन की स्टोरी में, जब अमन अपनी स्टोरी सुना रहा था जो पुअर बैकग्राउंड का था, उसने बताया था ओपीडी। ओपीडी एक वर्ड है, फिर मैंने आपको याद है एक्सप्लेन भी किया था बाद में। ओपीडी का जो मतलब फुल फॉर्म होता है वो होता है आउट पेशेंट डिपार्टमेंट। ओपीडी का फुल फॉर्म होता है आउट पेशेंट डिपार्टमेंट, ठीक है। आउट पेशेंट डिपार्टमेंट मतलब जैसे कि आप हॉस्पिटल गए, आपको कोई स्पेशल वार्ड नहीं दिया गया, मतलब कोई स्पेशल मतलब वार्ड में नहीं बैठे हैं या अंदर उनके कोई रूम में कि वहां जाके चेक करा लो, मतलब वहीं पर ही जो है लाइन लगी हुई है और वहीं पर ही आपको डॉक्टर चेक कर रहे हैं। मतलब पहला किसी का नंबर आया उसको चेक कर लिया और बोल दिया कि आप ये टेस्ट कराएं, फिर इतने दिन बाद आएं जब आपको टेस्ट की रिपोर्ट मिल जाएगी। फिर दूसरा आया, उसने वहीं की वहीं डॉक्टर ने फटाफट फटाफट की जल्दी चेक कराई, क्या क्या प्रॉब्लम है बता दिया और डॉक्टर ने जो भी ये रिपोर्ट टेस्ट लिख दिया। तो ओपीडी मतलब आउट पेशेंट डिपार्टमेंट, मतलब आउट पेशेंट डिपार्टमेंट भाई ऐसा डिपार्टमेंट जो आउट बाहर ही है, वहीं पर ही पेशेंट का ट्रीटमेंट हो रहा है, मतलब जो भी उनके जो है हेल्थ वगैरह रिलेटेड इशू है पेशेंट वहाँ बता रहे हैं, डॉक्टर वहीं चेकअप करके जो भी उन्हें लग रहा है उसके अकॉर्डिंग वो टेस्ट वगैरह लिख दे रहे हैं। कोई स्पेशल जो बोलते हैं ना कि डॉक्टर उस वार्ड में बैठे हैं, उस नंबर पे बैठे हैं तो आप चले जाइए, तो आप एंटर होते हैं, रूम होता है स्पेशल तो वहाँ पे डॉक्टर बैठे रहते हैं। बट आउट पेशेंट डिपार्टमेंट मतलब वहाँ पे बैठे हैं डॉक्टर और लंबी सी लाइन लगी हुई है और वहाँ आप ट्रीटमेंट करा रहे हैं, डॉक्टर से अपनी प्रॉब्लम शेयर कर रहे हैं। तो आउट पेशेंट डिपार्टमेंट, आउट से ही आप समझ गए होंगे ना, ऐसा डिपार्टमेंट जो आउट मतलब बाहर ही खड़े होके आपका जो है कोई स्पेशल वार्ड या रूम नहीं है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट में चलते हैं। To prevent and treat illness we need, भाई अगर हमें जो है बचाव करना है और साथ में इलनेस को ट्रीट भी करना है, बीमारी को जो है बचाव भी बहुत ज़रूरी है और ट्रीट भी करना है, तो हमें क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। हमें लेबोरेटरीज फॉर टेस्टिंग, भाई खाली लेबोरेटरी से काम नहीं चलेगा, साथ में होना चाहिए एम्बुलेंस सर्विसेज और साथ में होना चाहिए हेल्थ सेंटर्स। तीनों का कॉम्बिनेशन या तीनों चीज़ें बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है हमारी जो है इलनेस को ट्रीट करने के लिए, साथ में भाई बचाव करने के लिए। क्या क्या भाई हेल्थ सेंटर्स होने चाहिए जहाँ पे जाके हमें मतलब इलाज कराएंगे, अपनी हेल्थ चेकअप कराएंगे, साथ में एम्बुलेंस सर्विसेज।
ठीक है, हेल्थ सेंटर्स हैं, बट किसी को घर में अटैक आ गया या कुछ एक्सीडेंट हो गया किसी का रोड पे, तो भाई एम्बुलेंस सर्विस होती है। देखिए आप जाते हैं, बहुत ज़्यादा वो सायरन वो बजता है बहुत तेज़ की सारी गाड़ियाँ हट जाती है, 108 आप बोलते हैं ऐसे 108 आप वो करो, डायल करो भाई एम्बुलेंस सर्विसेज के लिए, ठीक है। तो भाई वो बहुत ज़रूरी है हॉस्पिटल तक पहुँचाने के लिए। हेल्थ सेंटर है ठीक है, बट अगर मानो जो हेल्थ में जो आ हेल्थ सेंटर्स में जो लोग आ रहे हैं बहुत अच्छी बात है, खुद से आ रहे हैं, बट कोई किसी का एक्सीडेंट हो गया, अटैक हो गया, घर में कोई फेंट बेहोश वगैरह हो गया, कुछ भी ऐसी चीज़ हो गई कि उसे ले जाने के लिए कुछ सुविधा हो, तो वो क्या है, एम्बुलेंस सर्विसेज होनी चाहिए। साथ में भाई ठीक है हॉस्पिटल है, एम्बुलेंस सर्विसेज भी हैं, बट कुछ ऐसी पैथोलॉजीज होनी चाहिए, ज़रूरी लेबोरेटरीज होनी चाहिए जो टेस्ट करें। जैसे डॉक्टर ने ब्लड वगैरह टेस्ट के लिए बोला है तो उससे पता चलेगा भाई मलेरिया है, डेंगू है, है ना, जॉइंटिस है, टीबी है, तो ये सब चेक करके पता चलता है। तो ये तीनों चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसका आंसर है ऑल ऑफ द अबव, ठीक है। क्या आंसर है इसका? ऑल ऑफ द अबव। चलिए नेक्स्ट में चलते हैं। Health care facilities divided in two categories. बहुत ईजी है ये तो आप बता ही देंगे, इतने बार से पढ़ ही रहे हैं, गवर्नमेंट हो गया, प्राइवेट हो गया, पब्लिक हो गया, प्राइवेट हो गया, तो इसका आंसर क्या है? पब्लिक एंड प्राइवेट। भाई हेल्थ केयर फैसिलिटीज दो कैटेगरीज में डिवाइडेड हैं, जो एक अमन रंजन की स्टोरी से हमने पढ़ा था, एक 5 स्टार जैसी जो है प्राइवेट, और एक जो मतलब नॉर्मल एक कह सकते हैं ऑर्डिनरी टाइप जो है पब्लिक, ठीक है, गवर्नमेंट जिसको रन करती है, पब्लिक एंड प्राइवेट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। In which year the Kerala government made some major changes in the state? 40% of the entire state budget was given to panchayat. ये कौन से साल की बात है जब केरला गवर्नमेंट ने, हमने पढ़े थे ना व्हाट कैन बी डन, भाई क्या कर सकते हैं लोग, तो हमने दो जो है पढ़ी थी अप्रोचेस जिन्होंने अपनाई थी, केरला की गवर्नमेंट की पढ़ी थी, दूसरी हमने कोस्टा रिका गवर्नमेंट की पढ़ी थी, ठीक है। तो केरला गवर्नमेंट का क्या पढ़ा था हमने कि भाई उन्होंने जो है चालीस प्रतिशत, फोर्टी परसेंट जो गवर्नमेंट है उन्होंने 40% क्या कर दिया था, फंड किनको दे दिया था, पंचायत को दे दिया था। क्या दे दिया था, 40% जो बजट है वो किसको दे दिया था, पंचायत को दे दिया था, है ना, ताकि जो है विलेज के जो भी कॉन्फ्लिक्ट्स हैं उन्हें सुलझा पाए, आंगनबाड़ी के लिए हो गया, एजुकेशन के लिए हो गया, ह्यूमन जो है वुमेन डेवलपमेंट के लिए हो गया, ठीक है। तो हमने पढ़ा था 40% दिया था किसने, केरला गवर्नमेंट ने। चलिए बहुत अच्छी बात है, बट ये किस ईयर में दिया था, किस ईयर में चीज़ स्टार्ट हुई थी जब गवर्नमेंट ने, केरला गवर्नमेंट ने फैसला लिया था? 1995 की बात है या 1996 की, 1998 की बात है, 1997 की। तो भाई इसका आंसर है 1996। जो है 1996 में केरला गवर्नमेंट ने क्या करा था, 40% जो है 40% किसको दे दिया था, पंचायत को बजट का दे दिया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट में चलते हैं। हेल्थ मीन्स, सबसे पहली स्टार्टिंग आपकी जो है टॉपिक की चैप्टर की स्टार्ट हुई थी और mcq का लास्ट क्वेश्चन भी है। हेल्थ मीन्स भाई क्या मतलब होता है स्वास्थ्य का? Our ability of remaining free from fever, भाई अगर हमारी तबीयत ठीक है तो हमारी हेल्थ बहुत भली चंगी है, सिर्फ इतना ही। या our ability to remain free of illness and injuries, ये ठीक लग रहा है, ये ठीक लग रहा है भाई कि इंजरीज से भी फ्री रहे, इलनेस से भी फ्री रहे और इंजरीज से भी फ्री रहे, ये थोड़ा ठीक लग रहा है। आगे चलते हैं।
Our ability of not having any disease, भाई कोई डिजीज ही ना हो ऐसी एबिलिटी, देखते हैं। Our ability of remaining free from any injuries, सिर्फ डिजीज और इंजरीज की बात हो रही है, मतलब सिर्फ फीवर, डिजीज, इंजरीज नहीं, दोनों चीज़ें कॉम्बिनेशन, दोनों चीज़ें कंबाइन हो जिसमें इलनेस भी हो साथ में इंजरीज भी हो, ठीक है। तो ये नहीं होगा आंसर, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, क्या होगा आंसर? आंसर ये होगा, इलनेस एंड इंजरीज वाला, जिसमें भाई हम बीमारी से भी दूर रहें, साथ में अगर कोई भी चोट या घाव लग गया मतलब उन सब से भी हम फ्री रहना, बीमारी से भी और कोई घाव या बड़ी चीज़ से भी फ्री रहना, तो वो क्या होती है, वो हमारी हेल्थ होती है। सिर्फ फीवर ठीक है हमारी हेल्थ सही हो ऐसा ज़रूरी नहीं है, ठीक है, या डिजीज़ ठीक हो तो हमारा हेल्थ सही हो ऐसा ज़रूरी नहीं है। तो आंसर क्या है भाई, आर एबिलिटी है ना, हमारी क्षमता, भाई हम किन से फ्री रहें, बढ़िया मस्त भले चंगे कब रहेंगे, हमारी हेल्थ कब सही रहेगी, ठीक है, कब हम हेल्थ का मतलब यही होता है कि भाई जब हम इलनेस से फ्री रहें और इंजरी से फ्री रहें, ठीक है। चलिए ग्रीन सिग्नल भी आ गया है, ओके। सो इसी के साथ आपके इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग बहुत इंटरेस्टिंग mcqs एंड होते हैं, जो थोड़ा बहुत आप भूल भी गए होंगे, ये परसेंटेज इस डेट पे या ये नाम, ये इसका फुल फॉर्म सब आपको याद आ गया होगा। एक दो बार और देखेंगे तो और अच्छे से आपको याद हो ही जाएगा। फर्स्ट टाइम पे हो सकता है चीजें याद ना हो, बट एक दो बार आप वीडियो और देखेंगे ना तो आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा, क्योंकि इतने इंटरेस्टिंग mcqs थे। भाई कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा कि आपको कैसा लगा, ताकि मैं और अच्छे अच्छे ऐसे ही आगे आने वाले चैप्टर्स में आपके लिए mcqs लाऊं और अच्छी अच्छी प्रैक्टिस हो। जो है इसी के साथ आपका जो प्रॉपर जो mcq का टॉपिक है एंड होता है। अगर आप और भी लेक्चर्स की वीडियोस देखना चाहते हैं तो Magnet Brains के यूट्यूब चैनल, एप्लीकेशन और वेबसाइट पे देख सकते हैं। E-Notes और ई बुक्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। ये कुछ हाई क्वालिटी के कोर्सेज हैं जो कि 100% फ्री आपको अवेलेबल हैं, जैसे कि CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, Vedic maths, crash course और स्पोकन इंग्लिश कोर्सेज आपको अवेलेबल हैं। भाई आप Magnet Brains के हिंदी मीडियम चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें, जरूर फॉलो करें, बहुत ही अच्छी अच्छी वीडियोस आपको वहाँ मिलेगी। आप हमें अदर प्लेटफॉर्म पर भी फॉलो कर सकते हैं, जैसे कि फेसबुक, इंस्टाग्राम, एक्स, टेलीग्राम और व्हाट्सएप पे। भाई लाइक जरूर करा करें, लाइक जरूर करा करें, ताकि मुझमें भी एक मोटिवेशन बना रहे कि मैं आपके लिए ऐसी ऐसी अच्छे अच्छे कंटेंट लाऊं और इतने अच्छे से एनर्जेटिक वे में आपको समझाऊं। और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अपना ख्याल रखें। Thank you so much for watching.